स्वागत है आप सभी का फिर से NCIT COMPUTER चैनल में। LibreOffice Calc में आज की वीडियो में हम आपको Tools Menu के अंदर दिए हुए विकल्प Solver Option का यूज़ कैसे होता है, कैसे हम कैल्सी प्रोग्राम के अंदर जो है इस ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हैं, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। आपने Tools Menu के अंदर गोल सीक ऑप्शन का प्रयोग पढ़ा हुआ है, ये आपका एम एस एक्सेल में भी ऑप्शन दिया हुआ है, वहाँ भी आपने इस विकल्प को यूज़ करना सीखा होगा। अगर नहीं सीखा है तो आप LibreOffice Calc के अंदर भी इस विकल्प को सीख सकते हो, समझ सकते हो और ये विकल्प आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर भी ठीक वैसे ही काम करता है। तो हम आपको आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं कि Solver Option का यूज़ आप कैसे कर सकते हो। आपने गोल सीक ऑप्शन का यूज़ देखा है कि जहां कंडीशन एक हो और किसी एक कंडीशन के आधार पर कोई आपको आउटपुट लेना हो तो उसके लिए हमने आपको गोल सीक ऑप्शन का प्रयोग आपको बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ से जाके देख सकते हो। आज की वीडियो में हम आपको Solver Option का यूज़ बताने जा रहे हैं। ठीक गोल सीक की तरह ही Solver Option का प्रयोग होता है। गोल सीक में हमने बताया कि जब कंडीशन एक हो और कंडीशन एक के आधार पे कोई आपको आउटपुट लेना हो तो आप गोल सीक ऑप्शन का प्रयोग करते हो, जबकि Solver Option का प्रयोग एक से अधिक कंडीशन पे अगर आपको आउटपुट लेना हो तो आप सॉल्वर का यूज़ करोगे। चलिए एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको हम पहले देते हैं और फिर आपको जो है कंडीशन जो है कई कंडीशन के आधार पर आपको कैसे आपको आउटपुट लेना है वो हम आपको बताते हैं। तो एक हमने अलग से सीट बना रखा है, आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने कुछ नंबर लिया है और इन नंबर को हम यहाँ पे पहले सम कर लेते हैं। सम करते हैं। सम करने के लिए आपको फार्मूला पता है या शॉर्टकट तरीका भी आप यूज़ कर सकते हो। मैंने ये सिलेक्ट किया, ब्रैकेट को बंद किया और इंटर कर दिया। यहाँ देखिए आउटपुट के रूप में आपको यहाँ दिखा रहा है कि इस टोटल वैल्यू का जो आउटपुट है वो 18 है। मुझे क्या करना है कि इस आउटपुट को बदलना है, जो टोटल सम दिखा रहा है इसको 50 करना है। यहाँ जो 18 दिखाई दे रहा है इसको 50 करना है। इन तीनों सेल के अंदर भी हम बदलाव कर सकते हैं या किसी एक सेल के अंदर भी हम बदलाव करके उस आउटपुट को लेना चाहते हैं। हमारा टारगेट है कि इस टोटल सम को हमको 50 करना है। तो हम इन सेल के अंदर कितना बदलाव करें, इस सेल के अंदर बदलाव करें या इस सेल के अंदर हमको कितना अगर वैल्यू को हम रख दें तो वो हमारा आउटपुट सम जो है यहाँ पे 50 दिखाई दे। तो इसके लिए आपको Tools Menu के अंदर जाना होगा और Tools Menu में Solver Option पे क्लिक करना होगा। Solver Option पे क्लिक करते ही आपके सामने जो है इस तरह का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। आप यहाँ देखें टारगेट सेल का ऑप्शन दिया है। टारगेट सेल में जहाँ पे आपको आउटपुट लेना है, जहाँ पे आपको रिजल्ट प्राप्त करना है, उस सेल का एड्रेस होना चाहिए। तो आप यहाँ पे श्रिंक बटन पर क्लिक करेंगे और इस सेल के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, इस सेल का एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे फिर से एक्सपेंड कर लेना होगा। एक्सपेंड के बाद देखिए यहाँ पे ऑप्टिमाइज रिजल्ट 2 का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू आपका ऑप्शन दिया गया है। यानी आपको अगर मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो आप यहाँ मैक्सिमम पे क्लिक करेंगे, मिनिमम चाहिए तो आप मिनिमम पे, और वैल्यू ऑफ चाहिए तो आप वैल्यू ऑफ पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने कहा कि हमको यहाँ टारगेट के रूप में 50 जो है लेना है तो हम यहाँ लिख देते हैं 50 है। अब देखिए नीचे की तरफ आ जाएं, नीचे कह रहा है कि बाई चेंजिंग सेल, यानी किस सेल के अंदर आपको बदलाव करना है उस सेल को आपको यहाँ लेना होगा। तो हमारा आप देख सकते हो कि हमने कहा कि आप सभी सेल को ले सकते हो या किसी एक सेल के अंदर आप चाहते हो बदलाव करना, तो हमने इस सेल को सिलेक्ट किया। इस सेल को सिलेक्ट करते ही सेल का एड्रेस यहाँ पे आपको दिखने लगा है।
अब देखिए लिमिटिंग कंडीशन भी है, तो हम जब एक से अधिक कंडीशन का प्रयोग करेंगे तो हमको लिमिटिंग कंडीशन का प्रयोग करना होगा। फिलहाल मैं एक सेल के अंदर बदलाव करना चाहता हूँ। इस सेल के अंदर हम चाहते हैं कि हम इसमें कितना और रख दें, यानी सिक्स की जगह पे कौन सा नंबर रख दें कि यहाँ पे आपको फिफ्टी वैल्यू यहाँ शो करने लगे, टोटल सम दिखाने लगे। तो मैंने इस सेल को सेलेक्ट किया बाई चेंजिंग में। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस यहाँ सॉल्व बटन पे क्लिक करना है। जैसे सॉल्व बटन पे क्लिक करेंगे ये बता देगा कि सिक्स की जगह पे आपको कौन सा नंबर यहाँ पे रख देना है, ताकि आपको टोटल सम यहाँ पे 18 की जगह 50 आपको मिल जाए। जैसे आप सॉल्व बटन पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हो कि आपको आउटपुट मिल गया है। यहाँ ओके कर देना है। यहाँ देखिए आपको दिखा रहा है कि आप यहाँ पे जो है 38 रख दीजिए तो आपको आउटपुट यहाँ 50 मिल जाएगा। यहाँ कीप रिजल्ट पे आपको क्लिक कर देना है, आपको आउटपुट मिल गया है। तो आपने देखा किसी एक कंडीशन के आधार पे आपको रिजल्ट लेना था, 50 यहाँ पे प्राप्त करना था, आपने प्राप्त कर लिया है। अब एक और एग्जाम्पल आपको हम दिखाते हैं कि आप यहाँ सॉल्वर का यूज़ कैसे करोगे। यहाँ देखो, यहाँ हमारे पास टोटल बजट दिखा रहा है टू थाउजेंड रुपीज़ है, यानी दो हज़ार रुपया है, जिसमें हमको आइटम देखें, यहाँ पे आइटम हमने लिया है ए बी सी, इसकी क्वांटिटी लिया है वन वन और यहाँ रेट भी ले रखा है और रेट और क्वांटिटी का गुणनफल यहाँ पे हमने अमाउंट दिया है और इस टोटल अमाउंट का सम हमने यहाँ पे निकाला है वन फिफ्टी। हमको ये पता करना है कि कितनी क्वांटिटी, यानी दो हज़ार रुपये में, जो दो हज़ार रुपये आप यहाँ देख सकते हो टोटल बजट है, इस दो हज़ार रुपये में कितनी क्वांटिटी जो हमारा ए का आएगा, आइटम ए का, कितनी क्वांटिटी आइटम बी का आएगा और कितनी क्वांटिटी सी का आएगा। अगर हमको ये पता करना हो तो इसके लिए हम कैसे जो है Solver Option का प्रयोग करेंगे, ये हम आपको बताते हैं। कुछ नहीं करना है आपको जो है, यहाँ पे आपको फार्मूला जो है आपने क्वांटिटी रेट का गुणनफल यहाँ निकाला है और इसका टोटल आपको सम यहाँ पे मिल गया है। अब हमको Tools Menu के अंदर जाना होगा और Tools Menu के अंदर Solver Option पे क्लिक करना होगा। Solver Option पे क्लिक करते ही आपके सामने जो सॉल्वर डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। आपने देखा इसके पीछे भी ये ऑप्शन खुला हुआ था। अब यहाँ देखें टारगेट सेल में जहाँ आपको आउटपुट लेना है उस सेल का एड्रेस आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो टारगेट सेल पे आपको क्लिक करना है और इस सेल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है जहाँ पे आपको आउटपुट चाहिए। अब यहाँ देखें ऑप्टिमाइज रिजल्ट में मैक्सिमाइज, मिनिमाइज और वैल्यू आपका ऑप्शन दिया है। यहाँ देखें मैक्सिमम कितना आपको लेना है, वैल्यूज है, मिनिमम कितना आपको लेना है, ये आप यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हो। अगर आपको जो है पहले से टारगेट पता है कि हम आपके पास बजट कितना है तो हम यहाँ पे उस वैल्यू को टाइप करेंगे। जैसे आप यहाँ देख रहे हो टोटल बजट हमारा दो हज़ार रुपया है, तो हम यहाँ पे टू थाउजेंड को टाइप कर देंगे। अब देखें यहाँ पे पूछ रहा है बाई चेंजिंग सेल, उसी तरह किस सेल के अंदर बदलाव चाहते हो, तो हमने कहा कि हमको आइटम ए के लिए, आइटम बी के लिए और आइटम सी के लिए जो है चेंजिंग देखना है, तो हम इसको पूरे को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करते ही आप देख सकते हो इसका एड्रेस यहाँ पे शो कर दिया है। अब नीचे आना है। अब यहाँ देखें लिमिटिंग कंडीशंस का ऑप्शन दिया गया है।
जिसमें हमको ये कंडीशन सेट करना है कि आइटम ए जो है इसके लिए कितना क्वांटिटी होना चाहिए है, आप यहाँ से प्रेफरेंसेस जो है सेट कर सकते हो। आइटम बी के लिए कितनी क्वांटिटी होगी, आइटम सी के लिए कितनी क्वांटिटी होगी, इसके लिए आप प्राथमिकताएं यहाँ पे अपनी कंडीशन के आधार पे जो अपनी ज़रूरत के हिसाब से सेट कर सकते हो। तो चलिए सेल रेफरेंस के अंदर हम क्लिक करते हैं और सेल रेफरेंस में हम आइटम ए की क्वांटिटी पे क्लिक करते हैं। इस सेल का एड्रेस यहाँ आ चुका है। अब देखिए यहाँ ऑपरेटर के रूप में दिखा रहा है greater than, less than, equal to, less than, ये सब ऑप्शन दिया गया है। इसमें से आप कंडीशन क्या लगाना चाहते हो, तो मैंने आपको यहाँ पे बताया है कि हम यहाँ पे ग्रेटर देन का ऑप्शन चूज कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने ऑपरेटर को सिलेक्ट कर लिया, ग्रेटर देन इक्वल टू लेना चाहते हैं हम, यहाँ पे कंडीशन वैल्यू देना चाहते हैं 10, यानी इस आइटम ए की जो क्वांटिटी है हम यहाँ पे 10 के बराबर अथवा 10 से अधिक रखना चाहते हैं। ठीक है, अब इसी तरह आपको कंडीशन 2 यहाँ पे सेट करना होगा। कंडीशन 2 सेल रेफरेंसेस में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और आइटम बी के लिए क्वांटिटी को यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इस सेल का एड्रेस यहाँ आ चुका है। अब इस सेल में आप कितना मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू आप लेना चाहते हो यहाँ पे आपको लिखना होगा। यहाँ आप ऑपरेटर चूज करें, ऑपरेटर में आप लेस देन देखें, less than equal to, equal to, greater than equal to, integer और बाइनरी का ऑप्शन दिया है। तो हम यहाँ पे जो है ऑपरेटर जो है less and equal to option का यूज करते हैं। ग्रेटर एंड इक्वल टू या इक्वल टू ग्रेटर असाइन का प्रयोग किया है, या तो क्वांटिटी 10 हो अथवा 10 से अधिक हो। इसी तरह यहाँ पे आइटम बी के लिए क्वांटिटी हमने 20 लिया, कहा हमने कि इस, इस आइटम की जो क्वांटिटी है वो 20 हो अथवा 20 से कम हो। ठीक है, इसी तरह आप रेफरेंसेस, सेल रेफरेंसेस पे आप क्लिक करेंगे और तीसरे आइटम के लिए आप यहाँ क्वांटिटी या कंडीशन को सेट करेंगे। यहाँ पे भी हम लेस देन करते हैं और यहाँ पे क्वांटिटी हम ले लेते हैं 30 है। अब यहाँ देखें हमने ये कंडीशन जो है अप्लाई कर दिया है, यानी यहाँ जो आइटम हम ए ले रहे हैं इसकी क्वांटिटी जो है 10 से अधिक होनी चाहिए अथवा 10 के बराबर होनी चाहिए। इसी तरह आइटम बी की जो क्वांटिटी है वो 20 या 20 से कम हो और आइटम सी की क्वांटिटी जो है 30 अथवा 30 के बराबर हो। ये आपको यहाँ पे जो है कंडीशन सेट कर लेना है। अब मुझे देखना है कि कितनी क्वांटिटी ए की आएगी, कितनी क्वांटिटी बी की और कितनी क्वांटिटी सी की आएगी इस 2000 रुपये में। जो हमारा बजट है इस बजट में कितनी कितनी क्वांटिटी है आइटम ए की, आइटम बी की और आइटम सी की आएगी। आपको क्या करना होगा, आपको सॉल्व बटन पे बस अब क्लिक कर देना होगा, आपको आउटपुट मिल जाएगा कौन सा आइटम कितनी क्वांटिटी में 2000 रुपये में आएगा। यहाँ ओके कर दीजिएगा। ओके करने के बाद यहाँ देख सकते हो आपको सॉल्विंग सक्सेसफुली फिनिश दिखा रहा है। यहाँ पे कीप रिजल्ट पे आप क्लिक कर दीजिएगा, आपको आउटपुट मिल गया है। यानी आप यहाँ 2000 रुपया जो बजट आपके पास है उसमें आइटम ए की क्वांटिटी, आइटम बी की क्वांटिटी, आइटम सी की क्वांटिटी कितनी आएगी वो आपको यहाँ निकाल दिया गया है। टोटल अमाउंट आप देख सकते हो, टोटल बजट से आपका मैच कर गया है और यही आपको खर्च करना था। तो ये होता है Tools Menu के अंदर Solver Option का प्रयोग। आपने देखा है, उम्मीद है कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।